अधिक एक हैरम्स को डिसकुस कर रहे थे उसी को आगे कंटीनु करते हैं जो एक्जाम के पॉइंट वप्यू से मोस्ट अमपोटेंट है इस्टुडेंट मैं आपको वह क्वेश्चन अबता हूँ जो एक्जाम से पूछे गए हैं जो एक्जाम के पॉइंट वप्यू से मोस्ट अमपोटेंट है एक्जाम में आपके आ सकते हैं ठीक है और में में बहत्री पॉइंट आपके इस सीरीज में रखे हुए हैं जो आपके लिए मैथ पूर है चलिए लेक्टर स्टार्ट करते हैं उससे पहले हम ऑनलाइन जो हमारा मॉडूल है ऑनलाइन कोर्स है जो एक्जाम के पेपर बन एंड पेपर टू की पॉइंट वप्यू से मोस्ट इंपोटेंट है और जो हमारी जो ऑनलाइन रिश्टेशन चल रहे हैं बहुत सक नमबर ज चलिए उससे पहले लेक्टर करते हैं आप रामचरित मानस में कुल कितने कांड है तो चार अप्शन है इस्ट्यूएं आपकी पास पांच साथ नौ ग्यारा तो उसको करेक्ट आंसर है वह अपना भी तो रामचरित मानस में कुल कांड दी संक्या है साथ अब इस्ट्वए उससे पहले एक नहीं जालते हैं रामचरित मानस पर स्री रामचरित मानस अफदी वासा में गोश्वामी तुलसी दास द्वारा शोलवी सदी में रचित एक महा काप्वे इस्ट्राइट तो आपको याप एक पॉइंट और किरिट गया है जो एक जामिक पॉइंट पॉइं महा काप्वे इसुअ materagina को हिंदी साइस की एक महान कृति इसे सामान से तूर्सी रामचरित मानस वेख एक कृश्वामी तुलसी प्रकास में लिखा जा जाता है तो आपको अब दी वासा में लिखा गया है और तूरूची दास द्वारा रचित महा काप्वे है और फ्लस आइत की महन कृति माना जाता है और क्या कह सकते है राम चरित मानस को दूसरी विनाम से जाना जाता है किस नाम से तुल्सी रामायन और तुल्सी कृत रामायन भी का यादा इस्टुएट ठीक है इसके बारे में और जानकारी देख लेती है राम चरित मानस में साथ काण ने इ याद रखना है next वा जो question आएगा तो हो सकता आपसे पूछ लिया जाए इनमें से कौन से रामसरिस मानस में जो साथ कांड है उनमें से कौन सा कांड है और कौन सा नहीं है तो आपको confuse करने के लिए question किसी भी पौम में आपसे पूछा जा सकता है student जो point मैंने आपे रखे हैं जो एक्जाम के लिए आपको याद रखना है most important है चलिए next question की और चलते है अंदा यूग किस प्रकार की रचना है चार option है पहला है उपन्यास काब नाटक काब नाटक तो इसको correct अंतर इस्ट्वेंट हो है काब नाटक है इससे सम्मंदित कुछ और जानकारी है तो वो और देखती है कि अंदा यूग धर्म भारती है धर्म भीर भारती है द्वारा रचित हिंदी काब नाटक है इसका प्रकासन सार उन्निसों पच्चिस इसवी में हुआता महा भारत युद्ध की अंति दुनों पर आदा रहते है इस युद्ध और उसकी बाद की समस्या है समस्या और मानवी महत कांचा को प्रिश्टित किया गया तो और आपसे कोश्चन आ जाए कि अंदा यूग किस से सम्मंदित है किस से तो आपको बता रहा है वो आपको महावार से सम्मंदित है किस ने इसको लिखा है कौन इसके रचेता है तो धर्म, बीर, भारती, तो आराजी हिंदी काप भी नाटक है इस्टुन ठीक है, next question की और चलते है अश्ट चापका कौन सा कभी नहीं है अश्ट चापका कौन सा कभी नहीं है चार ओप्सन है इस्टुन यहापर आपके पास प्रहला है मीरा भाई, दूसरा है नंददास तीसरा है पर्मा नंददास और चोता है कुम्बन दास तो इसका खरेक्ट अंतर इस्टुन वो है मीरा भाई तो अश्ट चाप संबंदित कुछ और जानकारी है वो और देख लेते हैं इस्टुन तो अश्ट चाप के बारे में अश्ट चाप कभीयो की अंतरगाद पुष्टी मारगी आचार बलब की काभ विकीरतन कार चार फिर्मुक सिस तता उनकी पुत्र बिठल नात के चार के भी चार सिस्टे तो आट अप ब्रज भूमी के निवासी थे और उनकी गीतों के संब्रे को अश्ट चाप कहा जाता है कुछ चाप के जो ब्रज जो सिस्टे को कहा के वासी थे आठ अब ब्रज भूमी के वासिते, ठीक है, इसके वारे मौझानकारी है, अश्ट चाप के कभी कितनी है, आठ है, उनके नाम आपको याद रखना है, कुम्बंदास, सुर्दास, कृष्णदास, पर्मादंदास, गोविन स्वामी, चिस्वामी, नंददास, चत्रूर्दास, तो स्टुडेंट, नेश्ट बार जो कॉष्ण आगा, वो ऐसे भी आ सकता है, कि अठ चाप के, इनमे से कौन से कभी नहीं है, और कौन से है, तो जी कॉष्ण आपको, जो पॉइंट मैंने आपको याद रखना है, एक्जाम के लिए, महतूर है, ठीक है, जी नोट करना है, नेश्ट पॉइंट के और चलते हैं, कलम का जादू किसे कहा जाता है, चार आप्शन हमारे पास, सुदर्शन को, राम ब्रच बेनिपुरी को, जेपी स्रीपास्तव को, या पर जोती पृसार को, तो इसका ये और राम ब्रच बेनिपुरी जी को कहा जाता है, इससे एक प्रेशन बनता है, एक्जाम के लिए, कि कलम का सिपाई किसे कहा जाता है, तो कलम का सिपाई मुनसी प्रेंच बेनिपुरी जी है, जब कि कलम के सिपाई की बात की बात की जाई, तो मुनसी प्रेंच बेनिपुरी जी है, जब कि कलम के सिपाई की बात की बात की जाई, प्रिवतिबाद और उप्योगीता बाद का दूसरा नाम है यह कतन किसका है आप्शन पहला है हमारे पास राम बला सरमा का आप्शन सेकेंड है प्रेव चंद का आप्शन सेर्थाड है नं दुलारे बाचपी जी का है छोटा है सुमित्रा नं नं पंत जी का है तो इसके प्रेव चंद सेकेंड है हजारी प्रसाद वेदी तीसरा है आपके पास आप्शन महादी बर्मा चोटा है अचार राम चंद सुल्क है इससे सम्मंदि कुछ और जानकारी देख लेते हैं इस्ट्यूएंट हिंदी साइट के अब तक लिखी गए त्यासों में आचार राम चंद सुल्क द्वारा लिखी गए है हिंदी साइट का इदियास सबसे प्रमाड कता विवस्ते दियास माना जाता है आचार सुल्क जी ने इसे हिंदी सब्द सागर की भूणिगा के रूप में लेखा है इस्ट्यूएंट तो ये पॉइंट आपको याद हरा हुए नेस्ड प्रेंश रिश्न को चलती है इस्ट्यूएंट याँप के अपको बताने गीत गोविन्ट किस वासा में है हिंदी में है संस्कृत में है मथली में है या फिर अब्दी वासा में है तो इसको correct answer है वह संस्कृत वासा में है इससे सम्मंदित कुछ और महत्तों जानकारी देख लेते हैं तो गीत गोविन जह देव की काप रचना है यह संस्कृत वासा के महा कवी ते जिन्होंने गीत गोविन और रती मंजिरी की रचना की ते इस्टिड़न जह संस्कृत वासा के महा कवी ते जिन्होंने हिंदी गीत गोविन और रती मंजिरी की रचना की है तो जह संस्कृत आपको याद रखना है एकांकी के जन्म दाता कौन है तो वह आपको बताना है आपे इस्टिड़न भारतेंदु हरिच्चन जैसंद पिरसाद धरम बीर भारती और डॉक्टर रामकौार बर्मा तो इसके परेक्ट आंसर है वो है डॉक्टर रामकौार बर्मा जी है ठीक है इस्टिड़न इससे सम्मंदित और जानकारी है कि आजने हिंदी साहित में एकाम की सम्मराट की रूप में जाने जाते हैं कौन डॉक्टर रामकौार बर्मा जी है ठीक है नेस्ट प्रिशन के ठीक है आज किस लेक्चर में हमने महत्कों प्रिशन डिसकस किये जो कि अग्याम की पॉइंट आफ इसे मुष्ट इंपोटेंट है स्टुड़न तो आज किस लेक्चर में इतना आए नेस्ट लेक्चर हैं मिलेंगे नए कुर्शन के साथ आज के लिए थैंक यू इस वीडियो को लाइक करें, सेर करें और प्लेस कमेंट करें जो भी आपका डाउट हो श्टुड़न कमेंट ब्रक्ट में लिखके हैं हमें सेंड करें थैंक यू